सर्वमांगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय माता दी। बहुत स्वागत है आपका। अभी आप देख रहे हैं राशिफल पंचांग। न्याय के देवता शनिदेव करने जा रहे हैं नक्षत्र परिवर्तन। अपने मित्र राहु के नक्षत्र में करेंगे प्रवेश पूरे 30 साल बाद। 15 मार्च 2023 बुधवार के दिन सुबह 11:40 में शतभिषा नक्षत्र के पहले चरण में गोचर करेंगे शनिदेव, जहां पर 17 अक्टूबर की दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट तक विराजमान रहेंगे। मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, धनु राशि, तुला राशि, मकर राशि और वृषभ राशि के लिए शनिदेव का यह नक्षत्र परिवर्तन शुभ रहने वाला है। धन लाभ और तरक्की के प्रबल योग बनाने जा रहा है। और कर्क राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि और मीन राशि वालों को इस अवधि में यानी कि पूरे सात महीने तक रहना होगा सावधान। तो आज हम राशिफल में विस्तार से बात करेंगे इन राशियों के बारे में, शनिदेव के नक्षत्र परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ने वाला है और क्या उपाय करने से आपको लाभ हो सकता है। तो हमारे साथ जुड़े रहें और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। शनिदेव शतभिषा नक्षत्र के पहले चरण में प्रवेश करने जा रहे हैं, जो मेष राशि वालों के लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। निवेश करने से आपको लाभ होगा। साथ ही कोई नया बिजनेस अगर आप शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस अवधि में शुरू कर सकते हैं। नौकरी करने वालों को पदोन्नति या फिर इंक्रीमेंट मिल सकता है और आर्थिक दृष्टिकोण से ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। धन लाभ का प्रबल योग आपके लिए बन रहा है। मेष राशि वालों, वहीं आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होगी और प्रत्येक क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों, लंबे समय से रुके हुए कार्य आपके फिर से गति पकड़ेंगे। नई नौकरी की अगर आप तलाश कर रहे हैं, काफ़ी भागदौड़ कर रहे हैं तो सफलता आपको मिलेगी। हालांकि किसी भी काम में सफल होने के लिए थोड़ा अधिक मेहनत आपको करनी पड़ सकती है। मिथुन राशि वालों, शनि का शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करना आपके लिए शुभ फलों की प्राप्ति कराएगा। शनि की ढैया से भी आपको राहत मिलेगी, साथ ही आय के नए स्रोत खुलेंगे। हर क्षेत्र में आप सफलता हासिल कर सकेंगे। सिंह राशि, सिंह राशि वालों, शतभिषा नक्षत्र में शनिदेव के प्रवेश करने से नई नौकरी की तलाश कर रहे जातकों को सफलता हासिल होगी। साथ ही शनि की शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करने से लंबे समय से आपके रुके हुए कार्य पूरे होंगे। महत्वपूर्ण कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। सिंह राशि वालों, ये समय आपके लिए लाभ का समय रह सकता है। बिजनेस में अधिक मुनाफा आपको मिलेगा, जिससे आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहेगी। शनि आपकी कुंडली के सप्तम भाव में संचालन करेंगे, जिससे आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं। आपको बिजनेस में, नौकरी में ज़बरदस्त लाभ होगा। साथ ही स्थान परिवर्तन के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। मकर राशि। मकर राशि वालों, शनि के शतभिषा नक्षत्र में गोचर करने से मकर राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ समय ये रहेगा। इस अवधि में कमाई करने और धन एकत्रित करने के कई मौके आपको मिलेंगे। साथ ही मकर राशि वालों, आकस्मिक धन लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। आर्थिक दृष्टिकोण से मकर राशि वालों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। लंबे समय से रुका हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। मेहनत का पूरा फल आपको मिलेगा। निवेश करना आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा और आय के स्रोत भी बनेंगे। धनु राशि। धनु राशि वालों, शनिदेव का यह गोचर आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलता हासिल आप कर सकेंगे, कर सकेंगे। मन चाही नौकरी आपको मिल सकती है। साथ ही कार्यस्थल में आपके काम की सराहना की जा सकती है। व्यापार जो लोग कर रहे हैं उसमें उनको अच्छा खासा मुनाफा मिलने का योग बन रहा है। धनु राशि वालों, विशेष लाभ शनिदेव के शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करने से आपको मिलेगा। लंबे समय से नौकरी में रुकी हुई पदोन्नति आपको मिल सकती है। कारोबार में भी सफलता आपको मिल सकती है। तुला राशि। तुला राशि वालों, शनिदेव का नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए खुशियां लेकर आने वाला है। नौकरी करने वाले जातकों के लिए समय बहुत ही अच्छा रहेगा। व्यापार में आपको लाभ मिलेगा। पारिवारिक जीवन आपका सुखमय रहने वाला है। परिवार में सुख शांति रहेगी। उन्नति के योग आपके लिए बन रहे हैं। साथ ही लाभकारी आपके लिए सिद्ध होगा, क्योंकि आप पूर्व में की गई मेहनत रंग लाएगी। ऐसे में आपके आर्थिक दृष्टिकोण से समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहने वाली है। साथ ही पारिवारिक जीवन भी आपका सुखमय रहने वाला है। घर में जो आपके जीवन में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा था वह समय अब समाप्त होने वाला है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों, शतभिषा नक्षत्र में शनिदेव प्रवेश कर रहे हैं, जिससे वृषभ राशि वालों को ज़बरदस्त लाभ का योग बन रहा है, क्योंकि आपके कुंडली में शश और केंद्र त्रिकोण राजयोग का ये निर्माण करेंगे। तो ऐसे में आपके नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ इंक्रीमेंट या फिर वेतन वृद्धि के योग आपके लिए बन रहे हैं। साथ ही राजनीति, इंजीनियरिंग और मेडिकल के क्षेत्र से जो जुड़े जातक हैं उनके लिए समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अब आइए जानते हैं कि किन राशियों को सावधान इस अवधि में रहना बहुत ही आवश्यक है। कर्क राशि। कर्क राशि वालों, शतभिषा नक्षत्र में शनिदेव के प्रवेश करने से नौकरी व्यापार में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। कुछ चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। परिश्रम वाला समय हो सकता है, भागदौड़ वाला समय हो सकता है। साथ ही पार्टनरशिप में अगर कोई काम करते हैं तो इस अवधि में आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। पैसों के मामले में बहुत सावधान रहें। महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कर्क राशि वालों पर इस समय शनि की ढैया भी चल रही है, जिसके कारण आर्थिक, शारीरिक और मानसिक दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों पर कार्यस्थल पर काम का बोझ बढ़ सकता है, वर्कलोड बढ़ेगा, नौकरी में स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं और व्यापारियों को मन मुताबिक मुनाफा नहीं मिलने का संकेत है। साथ ही वैवाहिक जीवन में भी उतार चढ़ाव, अनबन देखने को मिल सकता है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, शनिदेव के शतभिषा नक्षत्र में जाने से करियर में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। साथ में नौकरी में परिवर्तन की कोशिश करने वाले जो जातक हैं उनको थोड़ा ज़्यादा प्रतीक्षा करना पड़ सकता है। वृश्चिक राशि वालों, शनि की ढैया आपके ऊपर चल रही है। ऐसे में शनि का नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए शुभ नहीं कहा जा सकता। आर्थिक बजट बनाकर चले, वरना आर्थिक दृष्टिकोण से समय आपके लिए मुश्किलों भरा रह सकता है। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, जैसा कि शनि की साढ़े साती का दूसरा चरण कुंभ राशि के जातकों पर चल रहा है, तो इस दौरान नौकरी करने वाले जातकों पर काम का दबाव ज़्यादा रहेगा। सहकर्मियों के साथ अनबन हो सकती है, उनका सहयोग नहीं मिलेगा। साथ ही इस दौरान आप किसी भी काम में धन निवेश करने से बचें। पार्टनरशिप में अगर कोई काम करते हैं तो उसमें भी दिक्कतें देखने को मिल सकती है। मीन राशि। मीन राशि वालों, शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण मीन राशि वालों पर चल रहा है, तो इस दौरान वर्कलोड आपका रहेगा। किसी नए कार्य की शुरुआत इस अवधि में ना करें और धन निवेश करने से बचें, अन्यथा आर्थिक नुकसान भी हो सकता है। साथ ही व्यापारियों को मुनाफा कम होगा। अब आइए जानते हैं कि क्या उपाय करने से आपको लाभ हो सकता है, आपकी मुश्किलें दूर हो सकती हैं। मर मंगलवार के दिन आप बजरंगबली की पूजा ज़रूर करें और शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें और शनिदेव के समक्ष आप तिल के तेल का या फिर सरसों के तेल का दीपक ज़रूर जलाएं और इसके साथ ही शनि से संबंधित चीज़ों का दान करें, जैसे काला तिल, कंबल, जूता, ऐसे चीज़ों या छाता, ऐसी चीज़ों का दान करेंगे तो इससे लाभ होगा, आपके जीवन में विघ्न बाधाएं दूर होती चली जाएंगी। आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आप कमेंट करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे अगले राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान।